नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवन्त, महाराश्टीड वोर्ड, मैथेमेटिक्स, चाप्टर नमबर फाइव, आपरेशन्स और रैशनल नमबर्स अब ही नेक्स्ट जो पॉइंट है, यह है, नमबर्स इन बिट्विन रैशनल नमबर्स तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को अनुरुद हैं, कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, और बेल आइक़न प्रेस करें, जिससे की आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं अब देखें नमबर्स इन बिट्विन रैशनल नमबर्स क्या होता है, अगर समझो हमने एक नमबर ले लिया है, फाइव और टेन, तो इन दोनों नमबर्स के बीच में आने वाले जो नमबर्स हैं, वो 6, 7, 8 और 9, ये तो हो गई इंटिजर्स, अब अगर हम दो रैशनल न रैशनल है, लेकिन जो पी बाई क्यू फाम है, जिनका डिनोमिन नहीं है, सुपोस हमने एक नमबर ले लिया है, 2 बाई 7 और दूसरा नमबर लिया है, 6 बाई 7, तो इन दो नमबर्स के बीच में, इन बिट्विन आने वाले जो नमबर्स हैं, वो अगर हमें लेने हो, तो कै इसा है, देखे, तो इसे पहले हमें समझना होता है कि कम्पैरिजन आप रैशनल नमबर्स, कम्पैरिजन में क्या होगा, अब जब भी डिनोमिनेटर इकुल होगा, समझे आपे 8, यहां पे भी 8, और 1, 3, तो डिनोमिन अगर इकुल है, तो जिस नमबर का निमरेटर 3 is greater than 1, 3 greater है, तो 3 by 8, 1 by 8 से greater होगा, अब 2 by 3, 7 से greater और 6 by 7 से smaller, ऐसे हमें नमबर्स फाइंड करना है, तो 2 by 7 से greater होगा, 3 by 7, 3 by 7 से greater होगा, 4 by 7, और 4 by 7 से greater होगा, 5 by 7, और 5 by 7 से greater होगा, 6 by 7, तो आपको शायद समझ में आ रहा होगा, कि in between numbers कैसे find करना है, दो rational numbers के बीच में, अब question आता है, कि अगर denominator equal नहीं है, तो, suppose 3 by 4 और 5 by 7, ये दो numbers हैं, अब इन दो numbers के बीच में, अगर हमें numbers find करने हो, तो कैसे करना है, तो आसान है, denominator का LCM ले लिजे, दोनो numbers का, अब 4 और 7 का LCM होता है, 28, तो 4 को, 7 से multiply करने के बाद 28 आएगा, तो 4 का numerator, उसे भी 7 से multiply करना होगा, 7, 3 is a 21, और 7 को 4 से multiply, 7, 4 is a 28, तो 5 को भी, 7 के numerator को भी 4 से multiply करिये, 4, 5 is a 20, अब यहाँ पे हुआ क्या है, देखिए, 20 और 21, तो 5 by 7, जो number है, वो smaller है, 3 by 5 से, तो 5 by 7 हमें पहले लिखना है, और 21 by 28, मतलब 3 by 4 बाद में लिखना है, तो इस number से greater और इस number से smaller हमें numbers find करना है, अब question है कि कितने numbers find करना है, इन दोन numbers के बीच में, होता क्या है, कि कोई भी 2 rational numbers हम लेते हैं, तो इनके between, इनके बीच में, infinite number of rational numbers आते हैं, तो उन में से हमें कितने find करने हैं, 10, 5, 10, 15, अगर समझो, इन दोनों के बीच में हमें 5 rational numbers find करने हैं, एक दुसरा तरिका हम लेते हैं, 9 rational numbers find करने हैं, suppose, तो हमें क्या करना हैं, देखें, 21 और 20, अब यह जो number है, वो तो आगया 20 by 28, और यह number आगया 21 by 28, अभी 20 by 28, 5 by 7 का equivalent number है, मतलब इन दो numbers की value से हम आ जाएगी, तो 20 और 21 के बीच में तो कोई integer नहीं है, तो हमें क्या करना है, अगर 9 numbers find करने हैं, तो numerator और denominator को हमें 10 by 10 से multiply करना है, 10 10 से multiply, numerator denominator numerator numerator denominator denominator denominator, दोनो numbers को, तो यह होगा 200 divided by 280, और यह होगा 210 divided by 280, अब इन दो numbers की बीच में, 201, 202, 203 से लेकर 209 तक 9 numbers हमें मिल जाएंगे, तो अगर 9 numbers find करने हैं, और इन दोनो numbers में 1 का difference है, तो 9 प्लस 1 आगे का number लेजे एक और उससे numerator denominator दोनों को multiply करिए, तो इन दोनो numbers के बीच में, एक number होगा 201 divided by 280, दूसरा होगा 202 divided by 280, अब तो हमें लिखना है 209 divided by 280, तो यह हैं rational numbers, between any two rational numbers, practice set 23, question काया देखे, write three rational numbers that lie between the two given numbers, दो दिये गये numbers के बीच में, तीन rational numbers find करिए, तो 2 by 7 और 6 by 7 में denominator equal है, तो numerator जिसका smaller 2 by 7 यह number smaller और 6 by 7, numerator जिसका greater यह number greater, तो 2 by 7 से greater होगा 3 by 7, 3 by 7 से greater होगा 4 by 7, 4 by 7 से greater होगा 5 by 7, 5 by 7 से greater होगा 6 by 7, question number 2 है, 4 by 5 और 2 by 3, तो सबसे पहले हमें find करना है कौन सा number smaller और कौन सा greater, अब देखे, cross multiply करके भी हम find कर सकते हैं, smaller और great number, 4 into 3, 12, 5 into 2, 10, तो 2 by 3 जो है वो number smaller होगा, 2 by 3 और 4 by 5 greater होगा, अब 5 और 3, denominator का LCM लेना है, 3 और 5 का LCM होगा 15, 5 और 3 इन दोनों number से divide होने वाला सबसे smallest number, 3 के भी टेबल में और 5 के भी टेबल में आने वाला सबसे smallest number, 3, 5 जा, अब 3 को 5 से multiply, तो numerator को भी 5 से multiply, 2, 5 जा, 10, 5 को 3 से multiply, 5, 3 जा 15, 4, 3 जा 12, तो 10 और 12, अब 10 और 12 के बीच में एक ही number आएगा 1, तो अब हमें numbers find करने हैं 3, तो अगर हम 3 से इसे multiply करते हैं, तो 10, 3 जा 30, 12, 3 जा 36, 30 और 36 के बीच में 1, 2, 3, 4, 5, अब 5 नमबर साथ हैं, 31, 32, 35, तो numerator और denominator दोनों को, अगर हम 3 से multiply करेंगे, या फिर 2 से multiply करेंगे, तो भी देखें, 2 इंटो 10, 20, 2 इंटो 12, 24, 21, 22, 23, तो numerator और denominator दोनों को 2 से multiply करें, तो 2 इंटो 10, 20 देखेंगे, 15 इंटो 2, 30, 12 इंटो 2, 24 देखेंगे, 15 इंटो 2, 30, तो 20 बाइ 30 से ग्रेटर होगा, 21 बाइ 30, 22 बाइ 30, और उस से ग्रेटर होगा, 23 बाइ 30, अब यहां पे multiply क्यों करना है, नेबरेटर और denominator को, क्या होता है, कि equivalent fraction हमें समझना है, या equivalent rational numbers क्या होता है, कि numerator और denominator दोनों को, same number से अगर हम multiply करते हैं, तो उस rational number की value change नहीं होती, जिसे हम multiply कर रहे हैं, अब 10 by 15 को equivalent, equal number 20 by 30 होगा, अगर हम numerator और denominator दोनों को, same number से multiply करते हैं, तो वैसे ही यहाँ पे 4 by 5, दोनों numbers को numerator denominator को, हमने पहले 3 से multiply कर लिया, LCM लेकर, फिर बीच में जो numbers हैं, इनके 5 numbers या 3 numbers नहीं आ रहे हैं, तो 2, 2 से multiply करना पड़ा, तो यहाँ पे 2, 2 से हमने multiply कर लिया, तो यह 3 numbers हैं, अब देखे, answer अलग-अलग क्यों आ रहा हैं, आपे 3 numbers अलग आ गए, अगर समझो में आपे 3 से multiply करते हैं, निमरेटर और denominator को, तो answer अलग ही आ जाता, मतलब और 3 numbers जो हैं, वो अलग आ जाते हैं, इन दो numbers के बीच में, infinite numbers हम find कर सकते हैं, तो उन में से हमें सिर्फ 3 लिखने हैं, तो infinity numbers हैं, infinite हैं, तो उन में से हम 3 लिखेंगे, तो answer अलग-अलग आना ही हैं सबका, नेक्स्ट कुश्चन है, तो अब यहाँ पे जो negative number होता है, वो smaller होता है, positive number से, तो minus 2 by 3 और 4 अपन 5 हम यहाँ पे लिखेंगे, 3 और 5 का हमें LCM लेना है, 3 और 5 का LCM होगा, 3, 5 is a 15, 5, 3 is a 15, 3, 5 is a 15, minus 2, 5 is a minus 10, 5, 3 is a 15, 4, 3 is a 12, अब minus 12 और plus 12, sorry, minus 10 और plus 10, 12, इन के बीच में हैं, अभी minus 9, minus 8, minus 7, minus 6, तो ऐसे number इन दोनों numbers के बीच में आ जाएंगे, तो उन में से कोई भी हमें 3 numbers लिखने हैं, minus 9 by 15, इस से greater हम लिख सकते हैं, 0 भी लिख सकते हैं, इन दोनों के बीच में जरुर आता है, 1 by 15 भी लिख सकते हैं, 2 by 15 भी हम लिख सकते हैं, कोई भी हमें त्री नंबर से लिखने हैं 7 by 9 और माइनस 5 by 9 निगेटिव नंबर पॉजिटिव नंबर तो निगेटिव नंबर स्मालर होगा हमेशा पॉजिटिव नंबर से 7 by 9 से अब देखें दोनों नंबर का डिनामेंटर जो है वो इक्वल है 9, 9 तो माइनस 5 से ग्रेटर जब निगेटिव साइन होता है तब क्या होता है जो नंबर ग्रेटर होगा वो स्मालर होता है देखें माइनस 7 और माइनस 6 में 7 ग्रेटर है 6 से कब जब दोनों का साइन पॉजिटिव हो अगर निगेटिव साइन होगा तो minus seven smaller होगा minus six से तो minus five से जो greater होगा वो minus four होगा minus four by nine minus four से greater होगा minus three और minus three से greater होगा minus two by nine तो हमें सिर्फ three numbers ही find करना है हम six तक six by nine तक numbers ले सकते हैं minus two by nine minus one by nine zero by nine मतलब zero one by nine two by nine three by nine तो उनमें से कोई भी three numbers हमें लिखने है अब नेक्स्ट जो question है वो है minus three by four और plus five upon four जो smaller number है वो देखें minus three by four है greater number five upon four है तो minus three से greater number होगा minus two minus two by four उससे greater होगा minus one by four उससे greater होगा zero upon four उससे greater होगा one by four two by four, three by four four by four four by four मतलब one तो ये three numbers हम कोई भी लिख सकते हैं अब जो हमने बता हैं next question है seven by eight minus five by three तो negative number smaller होगा तो minus five by three और seven by eight denominator equal नहीं है इनके तो eight और three इनका जो LCM होगा 24 होगा three, eight जा 24 minus five eight जा minus 40 eight, three जा 24 seven, three जा 21 अब minus 40 से greater minus 39, minus 38 ये numbers greater होगे तो हम positive numbers भी लग सकते हैं या negative भी लग सकते हैं एक number negative लग के minus 39 by 24 अब इससे greater होगा one by 24 इससे greater होगा two by 24 और उससे greater 21 by 24 denominator equal है numerator greater जिसका है वो number greater होगा minus 40 से greater 21 से smaller हमें numbers find करना है five by seven और 11 by seven अब दोनों भी number positive हैं तो five smaller होगा 11 greater होगा तो five by seven smaller 11 by seven greater अब five से greater six होगा six by seven six by seven से greater होगा seven by seven seven by seven मतलब one भी हम लिख सकते हैं और eight by seven उससे greater nine by seven और उससे greater ten by और 11 by seven तो हमें तीन numbers लिखने हैं हम चार लिखेंगे तो भी मतलब चल जाएगा नेक्स्ट जो दो नमबर से हैं वो है 0 और minus three by four अब देखें minus three by four negative number zero से smaller होता है तो minus three by four हम लिखेंगे यहां पे और zero upon four अब देखें minus zero का denominator कुछ भी नहीं है तो one होता है लेकिन zero को अगर हम four से भी डिएड करेंगे तो भी answer zero यह आता है तो zero by four भी हम zero को लिए लिख सकते हैं अब minus three से greater minus two और minus one फिर उसके बाद zero आता है तो हम क्या करना है में numerator और denominator को two से multiply करना है three से भी multiply करेंगे तो भी answer आजाएगा four से multiply करेंगे तो भी answer आजाएगा answer सही आएगा लेकिन number जो हैं वो अलग आजाएगे तो minus three into two minus six divided by four into two eight और zero into two zero divided by four into two eight minus six by eight से greater होगा minus five by eight उससे greater होगा minus four by eight उससे greater होगा minus three by eight और उससे greater ग्रेटर zero by eight negative number है तो जो number smaller होता है वो greater होता है देखिए कैसे number line हम अगर लें तो number line पे यहाँ पे 1 होगा minus 1 0 होगा minus 1, minus 2, minus 3 जो left hand side में जैसे हम जाएंगे अब देखिए positive number 1, 2 2 से 1 smaller होगा 1 से smaller 0 होगा 0 से smaller minus 1, minus 1 से smaller minus 2 minus 2 से smaller minus 3 तो यहाँ पे 2 और 3 में 3 greater है लेकिन अगर दोनों का sign negative आगया तो minus 3 minus 2 से smaller होगा तो इस वज़े से हमने minus 3 से greater minus 2 minus 2 से greater minus 1 लेना है तो ठीक है दोस्तों इस वीडियो में इतना ही आगे next जो वीडियो होगा उसमें हम decimal form of rational numbers यह cover करेंगे और फिर उसके बाद simplification के कुछ rules है board mass rule है तो decimal form of rational numbers यह और simplification आगे आने वाली वीडियो में हम cover करेंगे तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए जदि वीडियो आपका बहुत भीडियो में हम